हिंदी दर्शन में आपका स्वागत है। हम कक्षा ग्यारहवीं एवं बारहवीं में चलने वाली पुस्तक हिंदी साहित्य का संक्षिप्त इतिहास का अध्ययन कर रहे हैं। पिछली कक्षाओं के दौरान हमने आदिकालीन जो संपूर्ण साहित्य है उसको जाना, हमने हिंदी भाषा का उद्भव और विकास को पढ़ा, उपभाषाएँ और बोलियों के बारे में पढ़ा। हमने आदिकालीन जो साहित्य है उसकी विशेषताओं को, उसकी प्रवृत्तियों को जाना। हमने उस समय की युगीन परिवेश को, परिस्थितियों को जाना। हमने आदिकालीन काव्य धाराएँ हैं जैसे जैन साहित्य, नाथ साहित्य, रासो साहित्य, अपभ्रंश साहित्य और लौकिक साहित्य, एक एक काव्य धारा का अध्ययन किया। इसके पश्चात हमने संपूर्ण आदिकाल की विशेषताओं को देखा। आज की कक्षा में हम आदिकाल के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखेंगे जो वस्तुनिष्ठ प्रश्न होंगे। तो आइए देखते हैं। हमारा पहला प्रश्न है, इनमें से कौन सी भाषा सबसे प्राचीनतम भाषा है? तो सबसे जो प्राचीनतम भाषा है वह है वैदिक संस्कृत। हमने जब हिंदी साहित्य के इतिहास में आदिकाल को प्रारंभ किया था तब शुरू में हिंदी भाषा का उद्भव और विकास पढ़ा, उसमें जाना था कि भारतीय भाषा का प्राचीनतम ग्रंथ ऋग्वेद है और ऋग्वेद की जो भाषा है वह संस्कृत थी। तो सबसे प्राचीनतम भाषा कौन सी हो गई? वैदिक संस्कृत। वैदिक संस्कृत के बाद लौकिक संस्कृत आती है, लौकिक संस्कृत के बाद पाली, फिर प्राकृत, फिर अपभ्रंश, फिर अवहट्ठ, फिर पुरानी हिंदी, फिर हिंदी। इस प्रकार से इन भाषाओं का क्रम चलता है। भाषाओं से संबंधित प्रश्न इस प्रकार से भी पूछा जा सकता है कि जो प्राचीनतम आर्य भाषाएं हैं उनका समय कब से कब तक रहा, मध्यकालीन आर्य भाषाओं का समय कब से कब तक रहा और आधुनिक आर्य भाषाओं का समय कब से कब तक रहा। तो जो प्राचीनतम आर्य भाषा है उसका समय 1500 ईसा पूर्व से 500 ईसा पूर्व, जिसमें वैदिक संस्कृत और लौकिक संस्कृत आती है। फिर आती है मध्यकालीन आर्य भाषा, जिसका समय 500 ईसा पूर्व से 1000 ईसा ईस्वी तक रहा और इसमें कौन सी तीन भाषाएं आती हैं? पाली, प्राकृत और अपभ्रंश, मध्यकालीन आर्य भाषाओं में। फिर आती है आधुनिक आर्य भाषाएं, जिसमें अवहट्ठ और पुरानी हिंदी आती है और इसका समय एक हज़ार ईस्वी से अब तक रहा। अगला प्रश्न हम देखते हैं, ऋग्वेद में किस भाषा का प्रयोग हुआ? तो ऋग्वेद में वैदिक संस्कृत का प्रयोग हुआ है, हम पढ़ चुके हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, कीर्तिलता की भाषा कौन सी है? कीर्तिलता की भाषा अवहट्ठ है। विद्यापति ने कीर्तिलता और कीर्ति पताका अवहट्ठ भाषा में लिखी और जो विद्यापति ने पदावली जो है, अपनी रचना है, जिसके नाम से ये विख्यात हुए पदावली, उसकी भाषा इन्होंने मैथिली भाषा रखी। विद्यापति की कीर्तिलता पुस्तक में कीर्ति सिंह की वीरता और उदारता का वर्णन है, जबकि कीर्ति पताका में राजा शिव सिंह की वीरता और उदारता का वर्णन है। ध्यान रखेंगे, कीर्तिलता में कीर्ति सिंह की वीरता का और इसमें कीर्तिलता में जौनपुर राज्य का रोचक चित्रण किया गया है और कीर्ति पताका में शिव सिंह की वीरता का वर्णन किया गया है। अगला प्रश्न हम देखते हैं, सिद्ध हेमचंद्र शब्दानुशासन किसकी रचना है? सिद्ध हेमचंद्र शब्दानुशासन हेमचंद्र की रचना है और इस रचना में संस्कृत, प्राकृत और अपभ्रंश की तीन भाषाओं का समावेश किया गया है। अगला प्रश्न है, पाहुड़ दोहा किसकी रचना है? पाहुड़ दोहा राम सिंह की, राम सिंह की रचना है। पाहुड़ दोहा किसकी है? राम सिंह की रचना है। अगला प्रश्न है, राहुल सांकृत्यायन जी ने हिंदी का पहला कवि किसे माना? राहुल सांकृत्यायन जी ने हिंदी का पहला कवि सरहपा को माना। इन्हें सरोजवज्र और राहुल भद्र आदि नामों से जाना जाता है। ये जाति से ब्राह्मण थे सरहपा। इनका समूह सात सौ उनहत्तर ईस्वी स्वीकार किया गया है। इन्होंने लगभग बत्तीस ग्रंथों की रचना की है और राहुल सांकृत्यायन जी के अनुसार यह पहले कवि नहीं अपितु सर्वमान्य मत भी यही माना गया है कि यही हिंदी के सर्वप्रथम कवि माने जाते हैं। अगला प्रश्न है, पश्चिमी हिंदी की बोली नहीं है। इस तरह के प्रश्न प्रत्येक हिंदी की परीक्षा में पूछे जाते हैं। आपको प्रत्येक भाषा, बोली और उपभाषाओं के बारे में जानना है। आपको जानना है कि कौन सी अपभ्रंश से किस भाषा का और किस उपबोली का और किस बोली का किससे विकास हुआ है। तो पश्चिमी हिंदी की बोली नहीं है। तो इसमें दिया हुआ है खड़ी बोली, ब्रजभाषा, हरियाणवी और अवधी। तो पश्चिमी हिंदी की बोली है खड़ी बोली, ब्रजभाषा, हरियाणवी, बुंदेली और कन्नौजी। तो कौन सी नहीं है? अवधी नहीं है। अवधी किसकी है? अवधी पूर्वी हिंदी की है, जो अर्धमागधी से, जो अर्धमागधी जो अपभ्रंश है उससे इसका विकास हुआ है और पूर्वी हिंदी की अवधी है, इसलिए पश्चिमी हिंदी की बोली कौन सी नहीं है? अवधी नहीं है, क्योंकि यह पूर्वी हिंदी की बोली है। और पश्चिमी हिंदी की खड़ी बोली ब्रजभाषा, हरियाणवी, बुंदेली और कन्नौजी है। अगला प्रश्न है, इस तरह से प्रश्न बनाए जाएंगे। एक प्रश्न प्रत्येक परीक्षा में बोली, भाषा और उपबोली से संबंधित प्रश्न पूछा जाता है, या यह भी पूछ लिया जाता है कि किस अपभ्रंश से कौन सी बोली का विकास हुआ या कौन सी उपभाषाओं का विकास हुआ। जैसे उपभाषाएं हैं पश्चिमी हिंदी, राजस्थानी, पहाड़ी, पूर्वी हिंदी और बिहारी। तो पश्चिमी हिंदी का शौरसेनी अपभ्रंश से, राजस्थानी का शौरसेनी अपभ्रंश से, पहाड़ी का शौरसेनी अपभ्रंश से, फिर पूर्वी हिंदी का अर्धमागधी से और बिहारी का मागधी से। इस प्रकार से फिर जो उपभाषा है पश्चिमी हिंदी उस उससे खड़ी बोली, ब्रजभाषा, हरियाणवी, बुंदेली और कनौजी का। इसी प्रकार राजस्थान से पूर्वी राजस्थानी, उत्तरी राजस्थानी, पश्चिमी राजस्थानी और दक्षिणी राजस्थानी। इसी प्रकार से फिर पहाड़ी से पश्चिमी पहाड़ी, मध्यवर्ती पहाड़ी और पूर्वी पहाड़ी, और पूर्वी हिंदी से अवधी, बघेली, छत्तीसगढ़ी और बिहारी से भोजपुरी, मगही और मैथिली। तो आप याद रखेंगे यहाँ अवधी पश्चिमी हिंदी की बोली में नहीं आती, तो अवधी अवधी, बघेली और छत्तीसगढ़ी पूर्वी हिंदी की बोलियां हैं। और पूर्वी हिंदी की बोलियों को आप याद कैसे रखेंगे, ये प्रश्न बार बार परीक्षा में पूछा जाता है, इसलिए मैं आपको बता रही हूँ कि जो पूर्वी हिंदी है, पूर्वी हिंदी पूर्वी हिंदी की बोलियां कौन कौन सी हैं, अवधी, बघेली और छत्तीसगढ़ी। तो कैसे याद रखेंगे, ए, बी और सी। तो पूर्वी हिंदी से आप याद रखेंगे ए, बी, सी, अवधी, बघेली और छत्तीसगढ़ी। तो पूर्वी हिंदी की तीन बोलियां याद रख लीजिए। इसके अलावा जो पश्चिमी हिंदी की बोली आएंगी उसमें ये नहीं आएगी, तो अवधी यहाँ नहीं है, तो पूर्वी हिंदी की ए, बी, सी याद रखेंगे। अगला प्रश्न है, कोरवी किस बोली का दूसरा नाम है? कोरवी किस बोली का दूसरा नाम है? तो कोरवी खड़ी बोली का दूसरा नाम है। खड़ी बोली को कोरवी भी कहते हैं। और ब्रजभाषा, हरियाणवी, बुंदेली, कनौजी पश्चिमी हिंदी की बोलियां हैं, याद रखेंगे। अगला प्रश्न है, पूर्वी हिंदी की बोली नहीं है। अभी हमने आपको याद करवाया कि जो पूर्वी हिंदी है उसमें आप सूत्र याद रखेंगे ए बी सी, अवधी, बघेली और छत्तीसगढ़ी। तो पूर्वी हिंदी की बोली नहीं है, तो अवधी है, बघेली है, छत्तीसगढ़ी और मालवी नहीं है, क्योंकि मालवी किसकी है? राजस्थानी की बोली है, जो दक्षिणी राजस्थानी में बोली जाती है। अगला प्रश्न देखते हैं, खड़ी बोली का क्षेत्र इनमें से नहीं है। एक प्रश्न क्षेत्र से संबंधित कई बार पूछा जाता है कि किस क्षेत्र में कौन सी बोली बोली जाती है और किस क्षेत्र में नहीं बोली जाती है, इस प्रकार से प्रश्न बना लिए जाते हैं। तो देखिए, खड़ी बोली का क्षेत्र इनमें से नहीं है। तो खड़ी बोली कहाँ कहाँ बोली जाती है? दिल्ली, गाजियाबाद, मुरादाबाद और अवध प्रदेश में खड़ी बोली नहीं बोली जाती है, इसलिए आप ध्यान में रखेंगे दिल्ली, गाजियाबाद, मुरादाबाद इसके अलावा मेरठ इसका मूल क्षेत्र है खड़ी बोली का। बिजनौर, रामपुर, देहरादून, मुजफ्फरनगर, सहारनपुर आदि क्षेत्रों में यह बोली बोली जाती है। एक सूत्र भी है, रामू बिमू देश में दिल्ली, याद रख सकते हैं आप किसी भी तरह से क्षेत्र को। खड़ी बोली का सूत्र है रामू बिमू देश में, तो रा से रामपुर, मू से मुरादाबाद, बी से बिजनौर, मू से मुजफ्फरनगर। तो इस प्रकार से सूत्र है जिसे आप कैसे भी याद रख सकते हैं खड़ी बोली का क्षेत्र। अगला प्रश्न देखते हैं, इनमें से अवधी किसके अंतर्गत आती है? अवधी किसके अंतर्गत आती है? अभी हमने आपको बताया कि अवधी पूर्वी हिंदी के अंतर्गत आती है, जिसमें ए बी सी पूर्वी हिंदी की बोलियां हैं। और पूर्वी हिंदी जो है वह किससे आई है? अर्धमागधी से। ये प्रश्न भी कई बार पूछा जाता है, पूर्वी हिंदी किस अपभ्रंश से निकली है? तो यह है अर्धमागधी से। और इसकी जो पूर्वी हिंदी की जो बोलियां हैं वो अवधी, बघेली और छत्तीसगढ़ी हैं। और जो बिहारी है वह मागधी से निकला है, कंफ्यूज नहीं होना है। बिहारी मागधी अपभ्रंश से और पूर्वी हिंदी अर्धमागधी अपभ्रंश से। अगला प्रश्न देखते हैं, लखनऊ बाराबांकी किस बोली के क्षेत्र आते हैं? तो अवधी की। लखनऊ और बाराबांकी में कौन सी बोली बोली जा बोली जाती है? तो वह है अवधी। अवधी। अगला प्रश्न है, भाषा वैज्ञानिक दृष्टि से हिंदी के अंतर्गत कितनी उपभाषाएं बोलियां मानी गई हैं? तो भाषा वैज्ञानिक दृष्टि से पांच उपभाषाएं और अठारह बोलियां मानी गई हैं। अगला प्रश्न है, ओरछा, झांसी, छतरपुर क्षेत्र से संबंधित प्रश्न है ये, जो परीक्षा में इस तरह से पूछ लिए जाते हैं। क्षेत्र दे दिया जाता है या भाषा दे दी जाती है, बोली दे दे दी जाती है और आपसे जगह पूछ ली जाती है। ओरछा, झांसी, छतरपुर, सागर, ग्वालियर, होशंगाबाद, हमीरपुर के आसपास बोली जाने वाली बोली कौन सी है? तो बुंदेली है। बुंदेली का ये क्षेत्र है, आप ये ध्यान में रखेंगे। ओरछा, झांसी, छतरपुर, सागर, ग्वालियर, होशंगाबाद, हमीरपुर किसका है? बुंदेली का। बघेली का प्रमुख क्षेत्र, ये प्रश्न कई बार पूछ लिया जाता है, एज it is पूछा जाता है कि बघेली का प्रमुख क्षेत्र कौन सा है? रीवा है। हिंदी साहित्य का प्रथम इतिहास लेखन का श्रेय किसको जाता है? तो बोली और भाषाओं से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे कि किस अपभ्रंश से किस बोली का और कौन से क्षेत्र में कौन सी बोली बोली जाती है, या फिर किस बोली का दूसरा नाम क्या है और वह किस किस क्षेत्र में कहाँ कहाँ बोली जाती है और किस किस नाम से जानी जाती है।
अब हम देख रहे हैं हिंदी साहित्य के इतिहास लेखन से संबंधित कुछ प्रश्न। तो हिंदी साहित्य का प्रथम इतिहास लेखन का श्रेय किसको जाता है? गार्सा दतासी को जाता है। गार्सा दतासी का जो ग्रंथ है इस्वार्थ लित्यतर हिंदुस्तानी, ये दो भागों में आया और इन्होंने लगभग 738 कवियों का नाम इसमें गिनाया, जिसमें से बेहतर कवि इन्होंने हिंदी के गिनाए। गार्सा दतासी ने इन्होंने वर्णानुक्रम पद्धति के अनुसार इतिहास लेखन का कार्य किया, इस वजह से ये एक शब्दकोश मात्र बनकर रह गया, इसलिए इसे इतिहासकारों ने स्वीकार नहीं किया और प्रथम इतिहास का दर्जा इसे नहीं मिल पाया या वास्तविक इतिहास का दर्जा इसे नहीं मिल पाया। प्रथम इतिहास का दर्जा तो इसे मिला क्योंकि ये फ्रेंच भाषा में था, इस वजह से हिंदी में लिखने वाले प्रथम इतिहास का दर्जा इसे नहीं मिल पाया। अगला प्रश्न देखते हैं। शिव सिंह सेंगर ने शिव सिंह सरोज में कितने कवियों का वर्णन किया है? लगभग एक हजार कवियों का वर्णन शिव सिंह सेंगर ने शिव सिंह सरोज में किया है। इन्होंने अपना जो ग्रंथ है शिव सिंह सरोज वह अठारह सौ तिरासी ईस्वी में लिखा। यह पहले भारतीय थे जिन्होंने हिंदी भाषा में हिंदी भाषा में हिंदी साहित्य का इतिहास लिखा, क्योंकि जो पहला इतिहास लिखा था वह गार्सा दतासी ने फ्रेंच भाषा में लिखा था। इन्होंने हिंदी भाषा में लिखा और गार्सा दतासी फ्रेंच के ही रहने वाले थे, फ्रांस के, और शिव सिंह सेंगर जो है वह भारत के रहने वाले थे और हिंदी भाषा में लिखने वाले भी ये प्रथम इतिहासकार थे। इनमें कवियों, लेखकों के जन्मकाल, मृत्युकाल, रचनाकाल आदि से संबंधित उल्लेख भी मिलता है। अगला प्रश्न देखते हैं। सर्वप्रथम काल विभाजन और नामकरण करने का प्रयास किसने किया? तो गार्सा दतासी और सी सिंह सेंगर दोनों ने काल विभाजन और नामकरण का प्रयास नहीं किया। सबसे पहले काल विभाजन और नामकरण का जो प्रयास है वो करने वाले थे जॉर्ज ग्रियर्सन। जॉर्ज ग्रियर्सन ने सबसे पहले काल विभाजन और नामकरण का प्रयास किया। इनका जो ग्रंथ है the modern vernacular literature of Hindustan, यह मूलतः अंग्रेजी भाषा में लिखा गया और इन्होंने 11 अध्यायों में हिंदी साहित्य के इतिहास को बांटा 11 अध्यायों में और अलग-अलग नाम देकर उनकी प्रवृत्तियों और विशेषताओं को भी बताया। इस वजह से इन्हें हिंदी साहित्य के इतिहास का वास्तविक प्रारंभकर्ता कहा जाता है। जॉर्ज ग्रियर्सन ने हिंदी को अंग्रेजों द्वारा आविष्कृत भाषा कहा है। अगला प्रश्न हम देखते हैं।
मिश्र बंधुओं से संबंधित है, मिश्र बंधुओं में शामिल नहीं है। यह प्रश्न बार बार परीक्षाओं में पूछा जाता है। हिंदी की लगभग परीक्षाओं में यह प्रश्न देखने को मिलता है जो मिश्र बंधुओं से संबंधित है। और इसमें आपको ध्यान में रखना है गणेश, श्याम और सुखदेव, ये तीन भाई थे, गणेश, सुखदेव और श्याम। और इनके भाई कौन नहीं थे? कृष्ण नहीं थे। कृष्ण याद रखना कि कृष्ण अपन को नहीं करना है, क्योंकि वस्तुनिष्ठ प्रश्नों में यही ऑप्शन आपको बार बार देखने को मिलता है। और गणेश बिहारी मिश्र, श्याम बिहारी मिश्र और सुखदेव बिहारी मिश्र, ये तीनों बंधु थे। और मिश्र बंधुओं ने जो इतिहास ग्रंथ लिखा मिश्र बंधु विनोद, वह चार भागों में आया और इन्होंने अपने जो इतिहास ग्रंथ है उसमें पाँच हज़ार कवियों को स्थान दिया है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने इनके ग्रंथ को व्रत संग्रह या बड़ा भारी कवि व्रत संग्रह कहकर पुकारा है। अगला प्रश्न देखते हैं जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी से संबंधित है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल के हिंदी साहित्य के इतिहास का प्रकाशन वर्ष है। तो शुक्ल जी के इतिहास का जो प्रकाशन वर्ष है उसका माह भी पूछा जाता है और सन भी पूछा जाता है, बार बार परीक्षाओं में पूछा जाता है, तो आपको माह भी याद रखना है। जनवरी माह में उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने हिंदी साहित्य का इतिहास का प्रकाशन वर्ष किया। यह नागरी प्रचारणी सभा काशी से प्रकाशित हुआ और हिंदी शब्द सागर की भूमिका के रूप में यह प्रारंभ में प्रकाशित हुआ। और हिंदी शब्द सागर के निर्माण में तीन विद्वानों का योगदान रहा, बाबू श्याम सुंदर दास, आचार्य रामचंद्र शुक्ल और रामचंद्र वर्मा। इन्होंने जो हिंदी साहित्य का इतिहास है उसे चार कालखंडों में विभाजित किया। वीरगाथा काल जिसे आदिकाल कहा, पूर्व मध्यकाल जिसे भक्तिकाल कहा, उत्तर मध्यकाल जिसे रीतिकाल कहा और गद्यकाल जिसे आधुनिक काल कहा। इन्होंने अपने जो इतिहास ग्रंथ है उसमें लगभग एक हज़ार कवियों के जीवन चरित्र का विवेचन किया है। अगला प्रश्न देखते हैं, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने किन रचनाओं में, किन रचनाओं से विशेष साहित्य सामग्री ग्रहण की? आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने अपना इतिहास ग्रंथ लिखने में किन रचनाओं का सहयोग लिया है या किन रचनाओं से साहित्य सामग्री ग्रहण की है? तो ये बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है कि कहाँ कहाँ से इन्होंने साहित्य सामग्री इकट्ठी की है और फिर इन्होंने अपने इतिहास ग्रंथ को अंतिम रूप दिया है। तो हिंदी कोविद रत्नमाला श्याम सुंदर दास का है, कविता कौमुदी रामनरेश त्रिपाठी का है और ब्रज माधुरी साग वियोगी हरि का है। इन तीनों ग्रंथों का सहारा लेकर इन्होंने अपने इतिहास ग्रंथ को लिखा है।
अगला प्रश्न देखते हैं। यदि प्रबंध एक विस्तृत वनस्थली है तो मुक्तक एक चुना हुआ गुलदस्ता, यह विशेष कथन किसका है? यह कथन बार बार परीक्षाओं में पूछ लिया जाता है। यह कथन आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का है। अगला प्रश्न देखते हैं। इनका कहना है कि सहज भोग मार्ग जीवन को महासुख की ओर ले जाता है। यहाँ इनका शब्द किसके लिए आया है? तो यहाँ इनका शब्द सरहपा के लिए आया है। इन्होंने कहा है कि सहज भोग मार्ग जीवन को महासुख की ओर ले जाता है। यह कथन आपसे पूछा जा सकता है। सिद्ध सरहपा से संबंधित कौन सा कथन सही है? ऐसे प्रश्न आपसे पूछे जा सकते हैं। सरहपा से संबंधित कौन सा कथन सही है, कौन सा कथन सही नहीं है, सत्य छांटिए असत्य छांटिए, इस प्रकार के प्रश्न आजकल बनाए जाते हैं। तो देखिए, सिद्ध सरहपा से संबंधित कौन सा कथन सही है? सरहपा को सरोजवज्र, राहुल भद्र आदि नामों से पुकारा जाता है, सही है। ये ब्राह्मण जाति से थे, ये भी सही है। और इनका समय है सात सौ उनहत्तर ईस्वी स्वीकार किया गया है, सही है। और उपयुक्त सभी, तो सरहपा से संबंधित सभी तथ्य सही हैं, इसलिए हम कहेंगे ये सभी बातें सरहपा से संबंधित सत्य हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। सिद्ध साहित्य से संबंधित कौन सी विशेषता नहीं है? अब आपको सिद्ध साहित्य, नाथ साहित्य और इन सभी काव्य धाराओं से संबंधित गहनतम अध्ययन करना होगा, जिससे आप ऐसे प्रश्नों का उत्तर आसानी से दे पाएंगे। सिद्ध साहित्य से संबंधित कौन सी विशेषता नहीं है? तो राहुल सांकृत्यायन ने चौरासी सिद्धों के नामों का उल्लेख किया है, जिनमें सिद्ध सरहपा ने साहित्य आरंभ होता है, जिनमें से सिद्ध सरहपा से साहित्य क्या आरंभ होता है। सिद्ध साहित्य से संबंधित तथ्य चल रहे हैं। इस साहित्य पर, इस साहित्य में तंत्र साधना पर अधिक बल दिया गया है। इसमें उपदेश परक साहित्यिक रचनाएं लिखी गई हैं। यहाँ नारी निंदा का सर्वाधिक उल्लेख प्राप्त होता है। तो सिद्ध साहित्य में नारी निंदा का उल्लेख प्राप्त नहीं होता है, तो कौन सा सही हो जाएगा इसमें? यह चार नंबर इसमें आंसर नहीं है, लेकिन मैं लगाया हुआ नहीं है, तो आप ध्यान देंगे इसमें सही कौन सा होगा। नारी निंदा का सर्वाधिक उल्लेख प्राप्त होता है, नहीं, यह नाथ साहित्य की विशेषता है, सिद्धि साहित्य की विशेषता नहीं है, क्योंकि नाथ साहित्य नारी निंदा का सर्वाधिक उल्लेख करता है, वह नारी से दूर रहने की बात करता है, गृहस्थ धर्म की बात नहीं करता है। लेकिन सिद्ध साहित्य है वह नारी के साथ रह करके ईश्वरीय प्राप्ति में विश्वास रखते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। देवसेन कृत श्रावकाचार में किसका वर्णन किया गया है? तो देवसेन कृत श्रावकाचार है, उसमें ढाई सौ दोहों में श्रावक धर्म का वर्णन किया गया है।
हेमचंद्र से संबंधित कौन सा कथन सही है? इनका जन्म गुजरात के जैन परिवार में हुआ। इनके बचपन का नाम चंगदेव था, सही है। यह शब्दानुशासन की रचयिता है, सही है। इनको अपभ्रंश का पाणिनि कहा जाता है, सही है। तो उपयुक्त सभी। तो हेमचंद्र से संबंधित सभी तथ्य सही हैं। इनका जन्म गुजरात में हुआ और जैन परिवार में हुआ। इनके बचपन का नाम चंगदेव था। इन्होंने शब्दानुशासन की रचना की और इन्हें अपभ्रंश के पाणिनि के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से नाथ साहित्य की विशेषता है। नाथ साहित्य की विशेषता है, कौन सी विशेषता नाथ साहित्य की है ये आपको छांटना है। इन्होंने नारी निंदा का सर्वाधिक उल्लेख किया है। अभी ऊपर हम बात कर चुके हैं कि नाथ साहित्य नारी निंदा का उल्लेख करता है, सिद्ध साहित्य नहीं करता है। सिद्ध साहित्य के भोग विलास की भर्त्सना करता है, ये सही है क्योंकि नाथ साहित्य जो है वह सिद्ध साहित्य के भोग विलास की भर्त्सना करता है। राहुल सांकृत्यायन जी ने नाथ पंथ को सिद्ध की परंपरा का ही विकसित रूप माना है, यह भी सही है। तो इसमें उपयुक्त सभी सही होगा क्योंकि जो नाथ साहित्य है वह नारी निंदा का उल्लेख करता है, सिद्ध साहित्य की भोग विलास की भर्त्सना का भी उल्लेख करता है। और राहुल सांकृत्यायन जी ने क्या कहा है कि जो नाथ पंथ है, नाथ पंथ वह सिद्ध परंपरा का ही विकसित रूप है, यह राहुल सांकृत्यायन जी ने कहा है, इसलिए सभी तथ्य सही हैं। किसने नाथ पंथ का नाम, किसने नाथ पंथ या नाथ संप्रदाय को सिद्ध मत, सिद्ध मार्ग, योग मार्ग, योग संप्रदाय, अवधूत मत, अवधूत संप्रदाय के नाम से पुकारा है? तो ये कहने वाले कौन है? नाथ पंथ को या नाथ संप्रदाय को सिद्ध मत। इसमें परीक्षार्थी कंफ्यूज भी हो जाता है क्योंकि यहाँ नाथ पंथ या नाथ संप्रदाय है और यहाँ सिद्ध मत, तो कंफ्यूज नहीं होना है क्योंकि सिद्ध मत को ही नाथ पंथ कहते हैं, सिद्ध मार्ग को ही नाथ पंथ कहते हैं। योग मार्ग, योग संप्रदाय, अवधूत मत या अवधूत संप्रदाय एक ही बात है। ये कहने वाले कौन है? आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी। इन्होंने नाथ पंथ या नाथ संप्रदाय को सिद्ध मत भी कहा, सिद्ध मार्ग, योग मार्ग, योग संप्रदाय, अवधूत मत या अवधूत संप्रदाय की संज्ञा दी। अगला प्रश्न देखते हैं, गोरखनाथ से संबंधित कौन सा कथन सही है? यह नाथ संप्रदाय के सशक्त प्रणेता थे। शब्दी इनकी सबसे प्रामाणिक रचना है। इनकी रचनाओं का संकलन गोरखबानी के नाम से पीताम्बर दत्त बड़थ्वाल ने किया। तो इनसे संबंधित ये सभी तथ्य सही है। गोरखनाथ से संबंधित ये नाथ संप्रदाय के सशक्त प्रणेता थे। शब्दी इनकी सबसे प्रामाणिक रचना मानी जाती है। ये प्रश्न कई बार परीक्षाओं में पूछा जाता है कि गोरखनाथ की प्रामाणिक रचना कौन सी मानी जाती है, तो शब्दी मानी जाती है। और इनकी रचनाओं का संकलन गोरखबानी नाम से पीताम्बर दत्त बड़थ्वाल ने किया है। अगला प्रश्न देखते हैं, पृथ्वीराज रासो की प्रामाणिकता से लेकर है। भाषा, जिस प्रकार से जो भाषा संबंधी प्रश्न पूछे जाते हैं, क्षेत्र से संबंधित या किस अपभ्रंश से किस भाषा का, किस बोली का विकास हुआ और उसी प्रकार से जो है पृथ्वीराज रासो की प्रामाणिकता और अप्रामाणिकता को लेकर प्रश्न पूछे जाते हैं। या तो प्रश्न पूछ लिया जाता है कि पृथ्वीराज रासो की प्रामाणिक मानने वाले इतिहासकार कौन से हैं, या पृथ्वीराज रासो को अप्रमाणिक मानने वाले इतिहासकार कौन से हैं, या फिर पृथ्वीराज रासो को अर्ध प्रमाणिक मानने वाले इतिहासकार कौन से हैं या कौन से नहीं हैं, या उपयुक्त में से कौन सा प्रामाणिक मानता है या उपयुक्त में से कौन सा अप्रमाणिक मानता है। तो पृथ्वीराज रासो को प्रमाणिक मानने वाले इतिहासकारों में कर्नल टोड है, मिश्र बंधु है, गार्सा दत्ता सिंह है, मथुरा प्रसाद दीक्षित हैं, दशरथ शर्मा है, मोहनलाल विष्णुलाल पंड्या है, जिन्होंने अनंत संवत की परिकल्पना की थी, नगेंद्र है, ग्रियर्सन है और श्याम सुंदर दास है। तो प्रमाणिक मानने वाले, प्रमाणिक मानने वालों में ये सब इतिहासकार हैं। तो आपको प्रमाणिक मानने वाले याद रखने हैं, अप्रमाणिक मानने वाले याद रखने हैं और अर्ध प्रमाणिक मानने वाले याद रखने हैं। फिर पृथ्वीराज रासो को अप्रमाणिक मानने वाले, अप्रमाणिक कौन कौन मानते हैं? अप्रमाणिक मानने वालों में सबसे पहले जो नाम लिया जाता है वह है डॉक्टर वुलर का है, जिसने पृथ्वीराज विजय के आधार पर अठारह में इनको कश्मीर यात्रा के दौरान पृथ्वीराज विजय नामक ग्रंथ मिला था, जिसके आधार पर इन्होंने पृथ्वीराज रासो को अप्रमाणिक करार दिया था। इसके पश्चात आचार्य रामचंद्र शुक्ल अप्रमाणिक मानते हैं और कहते हैं कि यह पूरी तरह से जाली ग्रंथ है। गौरी शंकर हीराचंद ओझा इसे अप्रमाणिक मानते हैं, मुंशी देवी प्रसाद इसे अप्रमाणिक मानते हैं, मुरारीदान श्यामलदान इसे अप्रमाणिक मानते हैं, मोतीलाल मेनारिया अप्रमाणिक मानते हैं, रामकुमार वर्मा अप्रमाणिक मानते हैं, अमृतलाल और मॉरिसन ये भी अप्रमाणिक मानते हैं। फिर बचता है अर्ध प्रमाणिक मानने वाले इतिहासकार। अर्ध प्रमाणिक मानने वालों में जो क्या मानते हैं कि जो ये पृथ्वीराज रासो है और ये जो ग्रंथ है यह बाद में जोड़ा गया है, एक प्रक्षिप्त अंश मानते हैं इसको। तो अर्ध प्रमाणिक मानने वालों में हजारी प्रसाद द्विवेदी, सुनीति कुमार चटर्जी, अगरचंद नाहटा और मुनि जीन विजय प्रमुख है। तो अब इससे संबंधित प्रश्न हम देखते हैं कि किस प्रकार से प्रश्न पूछे जाते हैं। तो प्रश्न है, पृथ्वीराज रासो को प्रमाणिक मानने वाले इतिहासकार, पृथ्वीराज रासो को प्रमाणिक मानने वाले इतिहासकार नहीं है, अर्थात पृथ्वीराज रासो को प्रमाणिक है और नहीं है, यहाँ भी आपको ध्यान देना है, क्योंकि ये छोटे से शब्द हैं जिनकी वजह से परीक्षार्थी भ्रमवश परीक्षा में प्रश्न गलत करके आ जाता है। तो पृथ्वीराज रासो को प्रमाणिक मानने वाले इतिहासकार नहीं है। बाबू श्याम सुंदर दास इसे प्रमाणिक मानते हैं, मोहनलाल विष्णुलाल पंड्या भी इसे प्रमाणिक मानते हैं। फिर है मथुरा प्रसाद दीक्षित भी इसको प्रमाणिक मानते हैं और कविराज श्यामल दास इसको अप्रमाणिक मानते हैं। श्यामल दान, यहाँ कविराज श्यामल दास नहीं श्यामल दान आएगा, क्योंकि जो कविराज श्यामल दान है वो पृथ्वीराज रासो को अप्रमाणिक मानते हैं। लेकिन ध्यान देने वाली बात है कि जो श्याम सुंदर दास हैं वो पृथ्वीराज रासो को प्रमाणिक मानते हैं। यहाँ परीक्षार्थी कंफ्यूज होता है कि जो श्याम सुंदर दास हैं वह तो मानते हैं प्रमाणिक, यानी श्याम जो सुंदर है वह तो प्रमाणिक मानेंगे, और जो श्यामल दान है वह पृथ्वीराज रासो को अप्रमाणिक मानते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, पृथ्वीराज रासो को एक अप्रमाणिक मानने वाले इतिहासकार कौन से हैं? अर्थात पृथ्वीराज रासो को अप्रमाणिक कौन से मानते हैं? आचार्य रामचंद्र शुक्ल ये अप्रमाणिक मानते हैं, मिश्र बंधु ये प्रमाणिक मानते हैं, कर्नल टोड ये भी प्रमाणिक मानते हैं, और मथुरा प्रसाद दीक्षित ये भी प्रमाणिक मानते हैं। तो यहाँ सॉरी ये गलती हो गई, यहाँ इसमें ये नहीं आएगा क्योंकि मथुरा प्रसाद दीक्षित तो इसे प्रमाणिक मानते हैं और आचार्य रामचंद्र शुक्ल हैं वो इसे अप्रमाणिक मानते हैं, क्योंकि आचार्य रामचंद्र शुक्ल क्या कहते हैं कि ये तो पूरी तरह से जाली ग्रंथ है पृथ्वीराज रासो, इसे हम प्रमाणिक कह ही नहीं सकते, यह अप्रमाणिक ग्रंथ है। तो यहाँ उत्तर क्या होगा आपका? यहाँ आपका उत्तर होगा अप्रमाणिक मानने वालों में आचार्य रामचंद्र शुक्ल इसे अप्रमाणिक मानते हैं, और मिश्र बंधु, कर्नल टोड और मथुरा प्रसाद दीक्षित जो है इसे प्रमाणिक मानते हैं। तो इसे आप सही कर लीजिएगा, आचार्य रामचंद्र शुक्ल इसे अप्रमाणिक मानते हैं और इसे जाली ग्रंथ करार देते हैं। यह प्रश्न भी परीक्षा में कई बार पूछा जाता है कि पृथ्वीराज रासो को जाली ग्रंथ किसने कहा? तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कहा और जाली ग्रंथ कह के इसे अप्रमाणिक माना। अगला प्रश्न है, संदेश रासो से संबंधित कौन सा कथन सही है? यह अब्दुल रहमान द्वारा रचित है, यह मूलतः महाग्रंथ है, यह अपभ्रंश का महाग्रंथ है, यह अब्दुल रहमान द्वारा रचित है, यह अपभ्रंश का महाग्रंथ है, यह मूलतः विरह काव्य है और उपयुक्त सभी। तो संदेश रासो से संबंधित सभी कथन सही है, इसलिए उपयुक्त सभी आ जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, प्राकृत पैंगलम के संकलनकर्ता कौन है? प्राकृत पैंगलम के संकलनकर्ता कौन है? तो प्राकृत जो पैंगलम है उसके संकलनकर्ता लक्ष्मीधर है, इसे आप ध्यान रखेंगे क्योंकि यह प्रश्न भी कई बार परीक्षाओं में पूछा जाता है, क्योंकि इसमें परीक्षार्थी कंफ्यूज हो जाता है कि इसके जो संकलनकर्ता है वह तो लक्ष्मीधर है और इसके जो रचनाकार हैं उसमें विद्याधर, शार्ङ्गधर, जज्जल और बब्बर चार कवियों के नाम आते हैं।
इसलिए इसके संकलनकर्ता लक्ष्मीधर और इसके रचनाकार विद्याधर, शार्ङ्गधर, जज्जल और बब्बर हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। ढोला मारूरा दूहा से संबंधित कौन सा कथन सत्य है? यह ग्यारहवीं शताब्दी की एक महत्वपूर्ण रचना है, बिल्कुल सही है। यह राजस्थानी भाषा के, भाषा का एक प्रेमाख्यान काव्य है। प्रिंटिंग मिस्टेक है, थोड़ा ठीक कर लीजिएगा। इसमें ढोला नामक राजकुमार और मारवणी नामक राजकुमारी की प्रेम कथा का वर्णन है, बिल्कुल सही है। उपयुक्त सभी, तो सभी कथन सही हो जाएंगे कि ढोला मारूरा दोहा है वह ग्यारहवीं शताब्दी की रचना है। इसमें जो है प्रेमाख्या प्रेमाख्यान काव्य है जिसमें राजस्थानी भाषा में लिखित है और ढोला राजकुमार का नाम है और राजकुमारी का नाम मारवणी है। ढोला की आयु उस समय तीन वर्ष होती है और मारवणी की आयु जो है वह डेढ़ वर्ष होती है। ढोला जो है वह कछवाहा वंश का राजा नल का पुत्र होता है और मारवणी जो है वह पुंगल के राजा पिंगल की कन्या होती है। यह एक श्रृंगार रस का काव्य है और आज भी यह बीकानेर साइड में अत्यधिक लोकप्रिय है। अगला प्रश्न देखते हैं। विद्यापति को भक्त कवि मानने वाले विद्वान नहीं है। विद्यापति को श्रृंगारिक कवि मानने वाले और भक्त कवि मानने वाले रचनाकारों के संदर्भ में कई बार प्रश्न पूछा जाता है कि विद्यापति को भक्त कवि मानने वाले कौन से रचनाकार हैं और विद्यापति को श्रृंगारिक कवि मानने वाले कौन से रचनाकार हैं या विद्वान हैं। तो बाबू श्याम सुंदर दास, पंडित हरप्रसाद शास्त्री और हजारी प्रसाद द्विवेदी और आचार्य रामचंद्र शुक्ल। तो भक्त कवि मानने वाले विद्वान नहीं है। तो कौन नहीं मानते भक्त? आचार्य रामचंद्र शुक्ल, क्योंकि आचार्य रामचंद्र शुक्ल तो विद्यापति को श्रृंगारिक कवि मानते हैं। श्रृंगारिक कवि मानने वालों में आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अलावा रामरक्ष बेनीपुरी, डॉक्टर रामकुमार वर्मा आदि नाम आते हैं। और भक्त कवि जो मानते हैं विद्यापति को, उनमें बाबू श्याम सुंदर दास, पंडित हरप्रसाद शास्त्री और हजारी प्रसाद द्विवेदी और इसके अलावा शिवनंदन ठाकुर, प्रोफेसर जनार्दन जनार्दन मिश्र आदि के नाम गिनाए जाते हैं। तो विद्यापति को भक्त कवि मानने वाले और विद्यापति को श्रृंगारिक कवि मानने वाले दोनों आप याद रखेंगे। अगला प्रश्न है, उक्ति व्यक्ति प्रकरण से संबंधित कौन सा कथन सही है? यह ग्रंथ दामोदर शर्मा ने बारहवीं शताब्दी में लिखा। सही है, बिल्कुल सही है। इसमें गद्य और पद्य दोनों शैलियों में तत्सम शब्दावली का प्रयोग किया है। सही है। इसमें बनारस और आसपास के प्रदेशों की संस्कृति और भाषा आदि पर अच्छा प्रभाव पड़ा है। उपयुक्त सभी, तो उक्ति व्यक्ति प्रकरण से संबंधित सभी कथन सही है। यह पंडित दामोदर शर्मा ने बारहवीं शताब्दी में लिखा।
और इस रचना में बनारस और उसके आसपास के प्रदेशों की संस्कृति और भाषा पर प्रकाश डाला गया है। आदिकाल की विशेषताओं से संबंधित प्रश्न भी बनाए जाते हैं, जो इस प्रकार बनाए जाते हैं। कभी पूछ लिया जाता है कि आदिकाल से संबंधित कौन सी विशेषता है और कभी पूछ लिया जाता है कि आदिकाल से संबंधित कौन सी विशेषता नहीं है। तो आदिकालीन हिंदी साहित्य की प्रमुख विशेषता या प्रमुख प्रवृत्ति है। तो वीर गाथात्मक काव्य लिखे गए, युद्धों का वर्णन हुआ है, संकुचित राष्ट्रीयता है, उपयुक्त सभी। तो सभी विशेषताएँ आदिकालीन साहित्य में पाई जाती हैं। तो आदिकालीन प्रवृत्तियों से संबंधित प्रश्न बनाए जा सकते हैं, जिसमें संपूर्ण आदिकालीन साहित्य की सभी जो काव्य धाराएँ हैं उनकी विशेषताओं का समावेश किया जाता है। ये तरीका मैंने बताया है आपको कि किस प्रकार से प्रश्न पूछे जाते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से आदिकाल की विशेषता नहीं है। इस तरह से भी प्रश्न पूछा जा जा सकता है कि आदिकाल की विशेषता है या नहीं है कह के, या आदिकाल की विशेषताओं से संबंधित कौन सा कथन सत्य है, या फिर आदिकाल की विशेषताओं से संबंधित कौन सा कथन असत्य है। तो वीर और श्रृंगार रस का समन्वय हुआ है, संकुचित राष्ट्रीयता है, युद्धों का वर्णन किया गया है, कल्पना की अपेक्षा ऐतिहासिकता की प्रधानता ही नहीं है, क्योंकि कल्पना की प्रधानता है और ऐतिहासिकता का अभाव है। ऐतिहासिकता की अपेक्षा कल्पना की प्रधानता है, ये ऐसे होगा क्योंकि संदिग्ध है आदिकालीन जो रासो काव्य हैं उनके ऐतिहासिकता संदिग्ध है, ऐतिहासिकता का अभाव देखने को मिलता है, ना कि प्रधानता, इसलिए ये सही हो जाता है। आज के लिए इतना ही। अगली कक्षा में हम भक्ति काल को शुरू करेंगे और भक्ति काल को पढ़ेंगे। धन्यवाद।